और राजी जे के सेलिब्रिशन में जाकन प्रदेश महिला कॉंग्रिस की ओर से आयो जुत महिला मैत्री सम्मेलन चल रहा है और इसमें महिला कॉंग्रिस की राष्ट्री अध्यक्ष नेटर डिसिवजा पार्टी के जाकन प्रभारी अविनाश पांडे प्रदेश अध्यक्ष राजेश शाकूर पाट्री के मंत्री पूर्वध्याक्ष और वधाया का पूर्व मंत्री सवेच सभी बढ़े नेता और भारे संख्या में महिला कारे करता मौझूद हैं तो देखिया आज महिला मैत्र समयलन का या यूजन हो रहा है कॉंग्रेस की राष्ट्रिया महिला अध्याक्ष नेटा डिसुजाइस में मौझूद है और साथी साथ कॉंग्रेस के प्रदेश प्रभारिया विनाश पांडे भी राची पहुंच रहे हैं और इस समयलन में उन्होंने शर्कत किया है प्रदेश के पार्टी जिसने पहली बार संसत के अंदर में महिला आरक्षन के बिल को ना है सिर्फ जर्टा की बलकि राज्य सबह में पास करा कर लोग सबह में बेगा जहां पर हमारे विपक्षी दोलों ने उसे पास नहीं होने दिया तीन बार कोशिश की गई लेकिन दुर्फागी की बात यह है और वहीं पर दुर्फागी यह है कि आज की वरतमान सरकार सिर्फ श्रेय लेने के चक्कर में और देश चेंदर आई हुई आपतों को चाहें महेंगाई हो बेरोजगारी हो या महिलाओं पर अच्काचार हो उनसे लोगों का छान हटाने के लिए इस आरक्षन के बिलकुर लेकर लेकिन उसके दस प्रकार के टर्म्स और कंडिशन्स लगा दी गई नारा यह सिर्फ नारा नहीं जो कारेकरम निता जीने और गुंजन जीने आपको दिया है कि हमारा वूत हमारी जुम्मेदारी यह मैं समझताओं की मूल पर मूल मंत्र एक आपको दिया है कि अधर वास्तविक्ता में माननिय राहूल गांदी जी कि उस तफश्या और कठिंच उस पध्यात्रा को सही रूप में आपको सम्मानित करना चाहते हैं जो प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी के मात्यम से हम लोग करने जा रहे हैं जिसमें आपको योगदान लगे कि जो मददाता सुची है उसका अध्यान करकर उसमें अपने जो साथी हैं अगर हर एक महिला देड़े संकल्पित होकर हर घर में घुश कर कहे कि आज जो भी हम देख रहे हैं वो कॉंग्रेस पार्टी में हमें दिया है मुझे लगता है कि बहुत सारी महिला है हम महिला मुख्या है हम उन लोगों को खाता में 15,000 पार मंत हर महिला देने की काम किया है ताकि महिला उस पंचाइद भवन को बड़िया तरीका से साब सपाई बानी देने की काम करें और छोटी छोटी कामों का उसको जो भी मत पड़े उसको भी हम देने की काम क्या है यहां जितना महिला हम देख रहे हैं उसमें हमको लगता है कम से कम 40% महिला आईसा है जो जेसी लपीस और मुख्या चाहे जेला परिसाद पंचाइसाइस समुझी से आप लोग जुड़े हैं आपको भी एक दाइत है और आपको भ मन से काम करके समाज को बेहतरी बनाईगे और महिला को आगे बढ़ानी की क्विसा में काम करोंगे अब हम जब सरकार में हैं आप सब और ताकत से काम करोगे क्योंकि आने वाले लोगसभा एलेक्शन जो है वो आप सब की एक्जामनेशन है वो आपकी परिक्षा है यह 50% सब्सक्रादी की परिक्षा है आपका हमारा और रजिम जी का जो सफना था जो सोनिया जी का संकल्प था मैंडाओं को 33% आरचन एसेम्बली और लोगसभाज में वो सफना दोहजार 24 में साकार अगर हमें करना है तो हमें जी तोड़ करके मैंनत करना है और आने वाले दिन ज सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन निउस लवन भारत सच है तो दिखेगा